स्पाइडरमैन एंड डेयर डेविल ये दोनों करेक्टर मार्वल यूनिवर्स के काफ़ी पॉपुलर करेक्टर है और फैंस इनको काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं, जिसकी वजह से फैंस के बीच ये डिबेट चलती ही रहती है कि इनमें से कौन ज़्यादा पावरफुल है, स्पाइडरमैन या फिर डेयर डेविल। और आज हम इसी टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं और इनकी वर्सेस बैटल कराएंगे, देखेंगे कि इनमें से कौन ज़्यादा पावरफुल है और इनकी बैटल हो जाए आपस में तो यहाँ पे विनर कौन होगा। तो अगर आप लोग भी इस टॉपिक में इंटरेस्टेड हो तो इस वीडियो को एंड तक देखना। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी और भी अमेजिंग वीडियो देखने को मिलती रहे। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की हमारी इस ऑसम वीडियो को। सबसे पहले इन दोनों की पावर एबिलिटी के बारे में अच्छे से जान लेते हैं ताकि इस बैटल का जो डिसीजन है वो सही तरीके से लिया जा सके। स्टार्ट करते हैं डेयर डेविल से। डेयर डेविल बचपन में हमें देखने को मिला कि एक नॉर्मल ह्यूमन था, लेकिन बाद में एक एक्सीडेंट के दौरान जहां पे उसकी आईज चली गई, लेकिन उसके पास काफी सारी पावर्स आ गई, जिन पावर्स में शामिल है सुपर ह्यूमन सेंसेस, जिनकी मदद से वो इजीली किसी भी चीज को लोकेट कर सकता है और छोटी सी मूवमेंट को भी पहचान सकता है। इसके अलावा डेयर डेविल काफी ज्यादा ट्रेंड है मार्शल आर्ट करने में और इसका कोई भी एक्रोबैटिक का मुकाबला नहीं है। बैटल के दौरान ये काफी ज्यादा एक्रोबैट का यूज करता है। वहीं पे इन पावर्स के अलावा डेयर डेविल दो स्टिक का यूज करता है बैटल के दौरान, क्योंकि ये किसी भी ओपोनेंट को जान से नहीं मारता, इसीलिए अपनी स्टिक का यूज करता है बस उनको बेहोश करने के लिए। तो ये थी डेयर डेविल की पावर। अब बात करते हैं स्पाइडरमैन की पावर्स के बारे में। जैसा कि आप लोग जानते हैं पीटर पार्कर पहले एक नॉर्मल ह्यूमन होता है, लेकिन बाद में जब उसे एक रेडियो एक्टिव स्पाइडर ने काट लिया था, उसके बाद उसके पास स्पाइडर की पावर्स आ गई, वो दीवारों पे चल सकता था, उसके पास अपने वेब शूटर थे जो कि वो खुद से क्रिएट कर सकता था। इसके अलावा स्पाइडरमैन की स्पीड काफी ज्यादा इंक्रीज हो गई, उसके पास सुपर ह्यूमन स्ट्रेंथ आ गई और उसकी ड्यूरेबिलिटी लेवल काफी ज्यादा बढ़ गया और उसके पास अपना लिमिटेड हीलिंग फैक्टर भी है। तो यहाँ पे हमने इन दोनों करेक्टर की पावर एबिलिटी के बारे में बात कर ली है। अब बात करें कि अगर इनकी पावर्स के बेस पे देखा जाए तो यहाँ पे विनर कौन होगा, तो सिंपली मैं आपको अगर इस बैटल का डिसीजन लेके बताऊं तो यहाँ पे स्पाइडरमैन इस बैटल को आराम से जीत सकता है। हालांकि हमें पता है कि स्पाइडरमैन की हल्की सी मूवमेंट को जो है डेयर डेविल भाप सकता है और उससे इजीली बच सकता है, लेकिन फिर भी स्पाइडरमैन के पास भी अपने सुपर सेंसेस है जिनका यूज करके वो भी डेयर डेविल के हर एक अटैक को इजीली डॉज कर सकता है और उनसे बच सकता है। लेकिन यहाँ पे डेयर डेविल की जो स्ट्रेंथ लेवल है वो स्पाइडरमैन के सामने कुछ भी नहीं है। स्पाइडरमैन ने एक चलती ट्रेन को भी अपनी स्ट्रेंथ की मदद से रोका था, वहीं पे इसका ड्यूरेबिलिटी लेवल काफी ज्यादा है और इसने विंटर सोल्जर के पंच को इजीली अपने एक हाथ से रोक लिया था, जो कि डेयर डेविल के लिए करना लगभग नामुमकिन है। वहीं पे डेयर डेविल के मुकाबले इसकी स्पीड लेवल भी काफी ज्यादा है और ये काफी ज्यादा फ्लेक्सिबल है, जंपिंग काफी ज्यादा कर सकता है और डेयर डेविल के साथ अगर बैटल होती है तो ये डेयर डेविल को कुछ ही मिनटों में हराने की कैपेबिलिटी रखता है। तो यहाँ पे इन दोनों करेक्टर की बैटल में मैं इजिली स्पाइडरमैन को ही पिक करना चाहूंगा, क्योंकि उसका जो पावर लेवल है वो डेयर डेविल से काफी ज्यादा है। हालांकि डेयर डेविल को काफी अच्छी नॉलेज है बैटल करने की, लेकिन फिर भी हम लोग सिंपली स्पाइडरमैन को इस बैटल में पिक करेंगे क्योंकि उसका पावर लेवल डेयर डेविल से काफी ज्यादा है। तो आज की हमारी ये वाली वीडियो यहीं तक थी। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करके हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी और भी अमेजिंग वीडियोस देखने को मिलती रहें। तो चलिए मैं मिलूंगा आपसे हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग पहले अपलोड की गई सारी वीडियोस देख लेना, वो काफी ज्यादा औसम है।